बाबूजी आपका खाना लगा दूँ? आपको भूख लगी होगी।
बहू।
तो दोस्तों आज हम जानेंगे उल्लू की वेब सीरीज सिसकिया एपिसोड 1 के स्टोरी के बारे में। इस वेब सीरीज में ससुर और बहू के मजेदार कांड के बारे में दिखाया गया है, जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा। इसलिए स्टोरी को पूरा सुनिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। तो वेब सीरीज के शुरुआत में दिखाया जाता है रेनू भाभी किचन में खाना बना रही होती है और छोटू नाम का एक नौकर होता है जो कि भाभी को किचन में मदद कर रहा होता है। उसी वक्त रेनू भाभी का ससुर उसे आवाज लगाता है और कहता है, बहू मेरा नहाने का पानी गर्म हो गया क्या? तो रेनू कहती है, हाँ बाबूजी हो गया है, आपके बेटे को ऑफिस जाने के लिए लेट हो रहा है, उन्हें जाने दीजिए, फिर मैं आपको नहलाती हूँ। क्योंकि बाबूजी को खड़े रहना नहीं आता, उन्हें बीमारी होती है जिसके कारण वो कुछ नहीं कर सकते, इसलिए रेनू ही उनका ख्याल रखती है। फिर बाबूजी कहते हैं, मेरी सुबह की दवाई का टाइम हो गया है, मुझे दवाई खिला दो। तो रेनू बाबूजी को दवाई खिलाने जाती है तो दवाई पलंग के नीचे गिर जाती है। तो रेनू जैसे ही दवाई उठाने के लिए झुकती है तो बाबूजी रेनू का सामान देख लेते हैं और उनका दिमाग हिल जाता है। फिर रेनू अपने प्यारे हाथों से बाबूजी को दवाई खिला देती है और अपने पति के पास चली जाती है। तो रेनू का पति कहता है, मैं ऑफिस के काम से दो तीन दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, तुम बाबूजी का अच्छे से ख्याल रखना। वैसे तुम बहुत अच्छी और समझदार हो, शादी के बाद से तुम घर का, बाबूजी का और मेरा बड़े अच्छे से ख्याल रख रही हो। चलो तो अब मैं चलता हूँ और जल्दी से वापस आ जाऊंगा। ऐसा कहकर रेनू का पति वहां से चले जाता है। फिर रेनू बाबूजी को बाथ टब में डालकर अच्छे से साबुन लगाकर नहलाती है। बाबूजी को बहुत मजा आता है। वो बहू को कहता है, जरा मेरे पीठ पर साबुन लगाओ, तो कभी कहता है मेरे नीचे साबुन लगाओ, और बड़े मजे लेकर नहाता है। फिर नहा धोकर बाबूजी गर्म हो जाता है और आंगन में व्हील चेयर पर बैठकर बहू के प्राइवेट कपड़े जो सुखाए होते हैं उन्हें हवस भरी नजरों से देखता है। और उसी वक्त बहू आ जाती है और कहती है, बाबूजी आपका खाना लगा दूं, आपको भूख लग रही होगी। तो बाबूजी फिर से बहू की कमर को देखता है और उसका दिमाग फिर से घूम जाता है और वो बहू से कहता है, बहू मेरी तबीयत कुछ अजीब सी लग रही है, जरा मुझे हाथ लगाकर देखो तो मुझे कुछ हुआ तो नहीं। तो बहू बाबूजी को छूकर देखती है और कहती है, सब कुछ ठीक तो लग रहा है। फिर रेनू छोटू का आवाज लगाती है और उससे कहती है, जाओ और बाबूजी को पार्क में घुमा कर लेके आओ। तो छोटू बाबूजी को पार्क में घुमाने ले जाता है। फिर दूसरे दिन रेनू का पति का दोस्त आता है, क्योंकि रेनू के पति ने उसे दस हजार रुपए लेने के लिए भेजा होता है जो उसने अलमारी में जाते वक्त रखे होते हैं। तो रेनू अपने पति के दोस्त को बिठाती है और अलमारी में से पैसे लेने जाती है और देखती है तो दस हजार रुपए में हजार रुपए कम होते हैं। तो रेनू सोचती है कि इन्होंने तो दस हजार रुपए रखे थे, फिर हजार रुपए कहाँ चले गए। तो रेनू सोच में पड़ जाती है और अपने पास के घर खर्च वाले पैसे दोस्त को दे देती है और वो वहां से चले जाता है। फिर रेनू किचन में जाकर एक डिब्बा खोलती है तो उस डिब्बे में से गंदी वाली मैगजीन मिलती है। तो रेनू समझ जाती है कि ये काम जरूर छोटू का ही है। तो छोटू स्टोर रूम में अपना केला हाथ में पकड़कर फोन पर एक लड़की से गंदी वाली बातें कर रहा होता है और वो लड़की से कहता है, तुम ऐसे ही मुझे फोन पर मजे देती रहो, पैसों का टेंशन मत लो, मैं पैसों का जुगाड़ कर दूंगा, हर बार तुम्हें जुगाड़ करके पैसे देता हूं ना मैं। और भाभी छोटू के पीछे खड़े होकर ये सब सुन रही होती है।
जैसे ही छोटू भाभी को देखता है उसकी फटकर हाथ में आ जाती है और वो भाभी से कहता है, भाभी आप गलत समझ रही हो। तो भाभी कहती है, मैं सब कुछ समझ गई, तू हमारे पैसे चुरा कर इस लड़की को भेजता है और ऐसी गंदी हरकतें करता है और ये गंदी वाली किताब भी तेरी है, और उसके मुंह पर किताब फेंक कर मारती है। तो छोटू भाभी से माफी मांगता है और कहता है, भाभी अगले बार से मैं ऐसा नहीं करूंगा, प्लीज ये बात भैया को मत बताओ। तो भाभी कहती है, इसके बाद मुझे तुम्हारी ऐसी हरकत दिखी तो समझ जाओ मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, और वो वहां से चली जाती है। फिर बाबूजी रेनू को आवाज लगाता है और कहता है, बहू जरा गरम तेल लगाकर मेरे पैर की मालिश कर दो। फिर रेनू गरम तेल करके बाबूजी की मालिश करती है। मालिश करते हुए बहू का पल्लू नीचे गिर जाता है और फिर से सामान देखकर बाबूजी का दिमाग घूम जाता है और बाबूजी बहू से कहता है, जरा ऊपर मालिश करो, और फिर थोड़ी देर बाद कहता है, मेरे हाथों की और पीठ की भी मालिश करो। और मालिश करते करते बहू को छूने लग जाता है और मजे लेने लग जाता है। कुछ देर बाद बहू भी गर्म हो जाती है और दोनों एक दूसरे को रोक नहीं पाते और दोनों मिलकर कांड कर लेते हैं और इसी के साथ एपिसोड वन खत्म हो जाता है। अब नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा हम जल्द ही जानेंगे। तो दोस्तों कैसे लगी आपको उल्लू की वेब सीरीज सिसकिया एपिसोड 1 की स्टोरी? अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।